मेरठ की उम्मीदों को और पंख लगने जा रहे हैं, चूंकि कल मेरठ में इन्वेस्टर समिट होने जा रही है, जिसमें दस हजार करोड़ से ज्यादा का इन्वेस्टमेंट होने की उम्मीद है। और इसको लेकर जो उद्यमी हैं वो भी खुश हैं, मेरठ के लोग हैं वो भी खुश हैं, चूंकि मेरठ में नौकरियों की बरसात जो होने जा रही है। क्या पूरा प्लान है, कितने लोग आ रहे हैं, कितने उद्यमी आ रहे हैं, यही हम खास बातचीत कर लेते हैं। मेरठ के DM हैं दीपक मीणा जी। आ, सर, आपसे जानना चाहूंगा कि आ, लोगों के चेहरे पे खुशी है, मेरठ की उम्मीदों को पंख लगने जा रहे हैं, कितना इन्वेस्टमेंट होने जा रहा है, सबकी नजरें हैं कि कल इन्वेस्टर समिट होने जा रही है।
हाँ देखिए, जैसा आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा एक तरीके से इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली एक तरीका पूरा प्रदेश बनाने के लिए बहुत ही अथक प्रयास किया जा रहा है और इसको पूरा लीड करते हुए माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा भी हर जगह रोड शोज हों, चाहे आउटसाइड स्टेट आउटसाइड कंट्री बहुत डेलीगेशंस गए और जिसके फलस्वरूप अभी तक सत्रह लाख करोड़ के एक तरीके के इंटेंट फाइल हुए हैं पूरी स्टेट में। उसी के क्रम में आ, सभी ज़िले अपने अपने ज़िलों में सभी इन्वेस्टर समिट करवा रहे हैं, जिसके फलस्वरूप हम 20 तारीख को कल इन्वेस्टर समिट करवा रहे हैं। और अब तक हमारी साइट पे जो हमने पहले भी इन्फॉर्म किया था लोगों को कि 330 प्लस हमें इंटेंट फाइल हुए हैं, जिनमें एमएसएमई सेक्टर में ही 5000 करोड़ प्लस का इन्वेस्टमेंट के इंटेंट फाइल हुए हैं और टोटल अब तक 10,000 करोड़ प्लस के हो गए हैं, जिन्होंने जॉब्स की जो बताया है कि इतना रोज़गार मिलेगा वो अराउंड साठ हज़ार के आसपास लोगों ने अपने इंटेंट में फाइल किया है। हमने सभी को संपर्क किया है, कल सभी लोगों के साथ हम लोग एमओयू साइन कर रहे हैं और उसी के अलावा हमने काफ़ी थीमेटिक सेशंस भी रखे हैं। यहाँ के लोकल जो हमारे उद्योगपति हों, व्यापारी हों, इंडस्ट्रियलिस्ट हों, उनकी जो समस्याएं थी और वो जिन चीज़ों पे कुछ एक अपने क्लैरिफिकेशंस चाहते थे, तो अलग-अलग हमने सेशंस प्लान किए हैं और उनके पैनल स्पीकर्स भी बुलाए हैं। माननीय मंत्री जी हैं, नंदी जी, वो भी, राकेश सचान जी मंत्री जी, सभी लोग प्रतिभाग करेंगे। लोकल रिप्रेजेंटेटिव्स और हमारे मिनिस्टर हैं वो सभी लोग रहेंगे। तो इसको पूरी कोशिश है कि एक एनवायरनमेंट ऐसा क्रिएट किया जाए कि मेरठ में इन्वेस्टमेंट और बढ़े, यहाँ के लोगों को उसका फ़ायदा हो। और जैसा आप जानते हैं कि मेरठ में चाहे वो फ्रेट कॉरिडोर हो, चाहे आरआरटीएस हो, चाहे आपके एनएच, सारी जगह से एनएच निकल रहे हैं, गंगा एक्सप्रेसवे का वर्क चल रहा है, मुझे लगता है इससे अच्छा इंफ्रा, इंफ्रास्ट्रक्चर और इतनी एनसीआर में प्रॉक्सिमिटी एक तरीके से दिल्ली से वो किसी और डिस्ट्रिक्ट प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है। तो एक तरीके से गेटवे है ये एक यूपी के लिए और मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस इन्वेस्टमेंट की वजह से जो एक तरीके से यहाँ के लोगों का एक क्वालिटी ऑफ लाइफ, चाहे क्वालिटी जो इंडेक्स है वो बहुत अच्छा जाएगा और लोगों को काफ़ी फ़ायदा मिलेगा।
अच्छा सर, एक साठ हजार नौकरियां एक सपना सा लगता है, आपको लग रहा है कि मतलब आ, अभी तो साठ हजार की बात करी है, और भी ज्यादा हो सकती है?
नहीं देखिए, आज के टाइम पे रोज़गार एक सबसे मेजर प्रायोरिटी हो गई है गवर्नमेंट के लिए भी, और आज की यूथ सबसे ज़्यादा इस चीज़ को डिमांड भी करती है। तो एक तरीके से जितना इंफ्रास्ट्रक्चर या जितना भी इन्वेस्टमेंट हम लाते हैं, चाहे वो एमएसएमई में हो, चाहे सर्विस सेक्टर में हो, सर्विस सेक्टर में भी हमने बहुत लोगों से बात की है, क्योंकि सर्विस सेक्टर दिखने में इन्वेस्टमेंट बहुत बड़ा नहीं लगता पर रोज़गार बहुत लोगों को देता है। यहाँ पे बल्कि एक IT park government of India का भी है, उसको भी हम लोग प्रमोट कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग वहाँ स्पेस लेके अपना सर्विस सेक्टर के वर्क स्टार्ट करें।
तो पूर्ण उम्मीद है साठ हज़ार ही नहीं, आज के टाइम पे मेरठ जैसा आप जानते हैं कि 40 लाख की आबादी के आसपास का जनपद है, तो उसमें काफ़ी लोगों को रोज़गार की ज़रूरत है। ऑलरेडी काफ़ी इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट चल रहे हैं जिनमें रोज़गार मिला है और पूर्ण कोशिश यही है कि कोई भी व्यक्ति को एटलीस्ट ज़िले से बाहर ना जाना पड़े या माइग्रेट करने कहीं ना जाना पड़े, उसको जो रोज़गार और जो भी एक तरीके का एम्प्लॉयमेंट चाहिए वो हमारी डिस्ट्रिक्ट में ही प्रोवाइड हो और वो अपने परिवार के साथ खुशी से यहाँ रह सके।
अच्छा सर, जिस तरीके से एक मतलब क्या चीज़ आप बदला हुआ महसूस कर रहे हैं कि जो उद्यमी हैं, मतलब दस हज़ार करोड़ की अब तक इन्वेस्टमेंट की बात हो चुकी है, तो उद्यमियों को ऐसी क्या चीज़ें लगनी कि उनको लग रहा है कि भाई हाँ मेरठ से हम बहुत कुछ बढ़िया कर सकते हैं, औरों को रास्ता दिखा सकते हैं?
नहीं देखिए, इंडस्ट्रियलिस्ट हों या सभी से जो बात होती है, मेन हमारी चीज़ें होती हैं लैंड बैंक, हम उस पर भी वर्क कर रहे हैं, पर वही एक थोड़ा कंस्ट्रेंट एनसीआर के रीजन के आसपास आ जाता है। पर कुछ लोगों ने यहाँ पे, चाहे आपके जैसे विश्वकर्मा इंडस्ट्रियल स्टेट है, इन्होंने पहला एक एग्जाम्पल सेट किया कि प्राइवेट एक तरीके से इंडस्ट्रियल सेटअप भी हम लोग कर सकते हैं, तो हम उनको भी काफ़ी प्रमोट कर रहे हैं। उनको भी हमने रिक्वेस्ट किया कि आप पूरे मॉडल के बारे में अपना बताएं। और आज हम जिस भी इंडस्ट्रियलिस्ट से बात करते हैं तो उसको पूरा मेरठ में जिस हिसाब से लॉ एंड ऑर्डर है, जिस हिसाब से इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट हुआ है, तो वो खुश हैं। क्लाइंट्स की प्रॉक्सिमिटी बढ़ गई है, उनके जो थोड़े बहुत इश्यूज़ हैं वो जितने भी लोकल लेवल पे है वो हम लोग एड्रेस कर रहे हैं, और जो स्टेट या पॉलिसी डिसीजंस हैं वो हम लोग, और इसीलिए वो इन्वेस्टमेंट समिट भी है कि हमारे एक तरीके से प्रदेश सरकार के माननीय मुख्यमंत्री जी के एक तरीके से प्रतिनिधि के तौर पर माननीय मंत्री जी आएंगे तो वो अपनी बात भी रखेंगे, और मुझे लगता है कि जो चीज़ों में और सुधार हो सकता है जिसकी वजह से उनको और सहूलियत मिले वो ज़रूर स्टेट टेकअप करेगी।
आपको लग रहा है कि मेरठ बहुत तेज़ी से कदम बढ़ा रहा है?
नहीं, मुझे बहुत, ये मेरठ के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है और मुझे लगता है कि आज भी आप देखेंगे तो पूरे स्टेट के जीडीपी का सिर्फ छः ज़िले one third of the state GDP contribute करते हैं, उनमें से मेरठ एक है। और नोएडा और गाज़ियाबाद के बाद आज हमारे सबसे ज़्यादा एक तरीके से एमओयू इंटेंट फाइल हुए हैं। तो मुझे पूर्ण उम्मीद है कि जैसे नोएडा है या गाज़ियाबाद है जो बिल्कुल पास में है दिल्ली के, वो डेवलप हो रहे हैं, तो मेरठ भी उसी स्पीड से आगे डेवलप होगा।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए DM है दीपक मीणा जी, इनका साफ कहना है कि चीज़ें बहुत तेज़ी से बदल रही हैं, चाहे सुरक्षा की बात हो, चाहे आ, आ, लैंड जिस तरीके से चाहिए होती है आ, किसी फैक्ट्री को लगाने के लिए, तो वो भी बहुत ज़्यादा है। जो माहौल है, बेसिकली कहा जाता है ना कि जैसा एक अच्छा माहौल अगर इंडस्ट्रियलिस्ट को मिल जाए तो वो फिर उनके जो कदम है वो बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं और शायद मेरठ के कदम भी बहुत तेज़ी से बढ़ेंगे, क्योंकि दस हज़ार करोड़ से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट होने जा रहा है और करीब साठ हज़ार से ज़्यादा नौकरियों की बारिश होने जा रही है। बारिश इसलिए कह रहे हैं कि साठ हज़ार नौकरियां बहुत ज़्यादा होती हैं, यानी मेरठ अब बहुत तेज़ी से बदलता नजर आ रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र सिंह के साथ सनुज शर्मा, ABP Ganga, Meerut.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।